ठंड में हर सुब पिए एक कप लॉंग का चाय, होंगे ये पाँज जब अदस फाई दें? जी हाँ दोस्तों, लॉंग में मेगनिशियम होता है, अत्य इसकी चाय पीने से बैक्ट्रियर इंफेक्शन खतम होने के साथ साथ और इम्मूनिटी पावर बढ़ने में भी मदद मिलती है, यदि आप गला खराब हो रहा है या गले में खराशे, खासी, जुखाम हो तो चाय लापकारी रहेगा, मास पीशियों में दर्द हो रहा हो तो लॉंग की चाय जरूर पिये, इस समस्या से निजात मिलेगी, अगर पाचन तर्ष से कोई समस्या हो तो लॉंग की चाय पीना काफी फाइदे मन्द होगा, कफ और गले की विकारों के लिए जहां या चाय करी रहेगी, आपको सामगरी बता दू कि किस तरह बनाना है, चार से पांच लॉंग, हाफ इंच डाल चीनी का टुकडा, हाफ इंच अद्रक का टुकडा, दो कप पानी, नीबू का रस, एक चमस सहत, जी हां दोस्तों, कैसे बनाएं, एक भगोने में दो कप पानी डालना है आपको दो से तीन उबाल आने पर गैस आपको बंद कर देना है, अब इसमें, चार से पांच लॉंग, किसा हुआ अद्रक और दाल चीनी का टुकडा डाल देना है, सभी चीजियों को पांच से बीस मिनिट तक आपको पानी में डूबे रहने देना है, अब पानी एक कप मे चान ले और एक चमश शहद मतलब हनी और हाफ चमश नीबू का रस मिलाए, अब घर पर तयार की हरबल लॉंग की चाय को मजा उठाए, सर्द मोसम में भी ये चाय आपको कई फायदे देंगे, तो गाइस आज की इस वीडियो में हमने बताया है, ठंडे में हर सुबे पिए लॉंग की चाय, इससे होंगे आपको जबरदस फायदे, तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें